दोस्तों, आज हम आपके लिए कुछ खास जानकारी जो कि जूते से संबंधित है लेकर आए हैं। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे एक जूता इंसान को कंगाल बना देता है। कितने भी बड़े धनवान व्यक्ति क्यों ना हो, वह जूते की गलत प्रयोग की वजह से कंगाल हो जाता है। हर व्यक्ति के जीवन में होने वाली घटनाओं का सीधा संबंध उसकी कुंडली में स्थित ग्रहों से माना जाता है, जिनकी अनुकूल स्थिति व्यक्ति के जीवन में सकारात्मकता लेकर आती है। इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं कि आपके जूतों का भी आपके जीवन पर खास प्रभाव पड़ता है, क्योंकि इनका संबंध आपके पैरों के माध्यम से ग्रहों की शांति से होता है। इसलिए आज हम आपके लिए जूतों से जुड़ी कुछ खास बातों की जानकारी लेकर आए हैं, जिनका ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है। तो आइए जानते हैं जूतों से जुड़ी यह खास जानकारी। दोस्तों, किसी को भी बताए बगैर करे यह उपाय। यदि आपकी कुंडली में शनि को लेकर कोई दोष है या फिर शनि की ढैया अथवा साढ़े साती चल रही है, तो आप शनिवार के दिन बगैर किसी को बताए अपना काले रंग का चमड़े का जूता या चप्पल मंदिर के प्रवेश द्वार पर उतार कर चले आएं। शनि देवता से जुड़ा यह प्रयोग शनि के कारण हो रही समस्याओं को दूर करके निश्चित रूप से आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाएगा। दोस्तों, दरवाजे पर न उतारें जूते। कभी भी भूलकर अपने घर की देहरी पर न उतारें जूते और न ही अपने यहाँ आने वाले अतिथियों को ऐसा करने दें। घर के मुख्य प्रवेश द्वार पर रखे जूते आपके सौभाग्य और समृद्धि को प्रभावित करते हैं। दोस्तों, हमेशा जूते को पश्चिम दिशा में ही रखनी चाहिए। अपने फुटवियर को कभी भूलकर भी ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व में न रखें। जूते चप्पल को एक व्यवस्थित ढंग से हमेशा पश्चिम दिशा की ओर ही रखें। जूते चोरी होने पर कभी भी निराश न हो। दोस्तों, अगर आपके जूता चोरी हो जाता है तो आप कभी भी निराश ना हो। यदि मंदिर में चप्पल या जूता चोरी हो जाए तो आप परेशान न हो, क्योंकि ज्योतिषी के अनुसार यह आपके जीवन में शुभ संकेत है। यदि आपके फुटवियर शनिवार को चोरी होती है तो यह और भी शुभ है। ज्योतिषी के अनुसार ऐसा होने पर शनि दोष से राहत मिलती है।
फटे जूतों से करे तौबा। दोस्तों, भूल कर भी फटे जूता नहीं पहनना चाहिए। किसी भी विशेष काम, मसलन नौकरी के लिए इंटरव्यू, बेटे या बेटी के रिश्ते की बात करते जाते समय, लंबी यात्रा आदि में जाते समय भूल कर भी फटे हुए जूते न पहने। ऐसे फुटवियर आपके कार्य की सफलता में बाधक बन सकते हैं। घर में न पहने बाहर के जूते। दोस्तों, भूल कर भी बाहर के जूतों को घर में न पहने। बाहर पहनने वाले जूते चप्पल का प्रयोग घर के भीतर न करें। ऐसा करने से बाहर की मिट्टी के साथ नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश हो सकता है। यदि कोई जूते या चप्पल पहनकर घर में प्रवेश करता है तो उसके साथ-साथ राहु तथा केतु ग्रह भी प्रवेश कर जाते हैं। स्वास्थ्य की दृष्टि से भी यह हानिकारक है। इसलिए पुरानी परंपरा का पालन करते हुए चप्पल जूतों का बाहर उतारना लाभप्रद है। घर में न रखें पुराने जूते। जी हाँ दोस्तों, भूलकर भी घर में पुराने जूतों को नहीं रखना चाहिए। घर में पुराने जूते चप्पल रखने से भी घर में नकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है, जिसके कारण समस्या आपके घर से जाने का नाम नहीं लेती है। इसलिए जिन जूते चप्पल का आप प्रयोग न कर रहे हो उन्हें घर में न रखें, बल्कि किसी गरीब को दे दें। सही ढंग से रखें फुटवेयर। जी हाँ, फुटवेयर को हमेशा सही ढंग से रखना चाहिए। घर में फुटवेयर इधर-उधर बिखरे हुए नहीं होने चाहिए, अन्यथा घर में तनाव की स्थिति बनी रहेगी। जिन लोगों के घर में जूते इधर-उधर बिखरे रहते हैं वहां शनि की अशुभता का प्रभाव रहता है। परिवार के लोगों का मन खिन्न रहता है। इसलिए चप्पल जूतों को सुव्यवस्थित तरीके से यथास्थान रखें। कार्यालय में न पहने भूरे रंग के फुटवेयर। कार्यालय में भूरे रंग के जूते पहनकर जाने से बचें। विशेष रूप से बैंकिंग या फिर एजुकेशन से जुड़े लोग इसका विशेष ध्यान रखें। ऐसे लोगों के लिए कॉफ़ी या डार्क ब्राउन रंग के फुटवियर शुभ साबित होते हैं। तो दोस्तों, जूते से संबंधित यह कुछ जानकारियाँ जो कि मैंने आपके सामने रखा, आप भी इसे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, आपसे एक छोटा सा अनुरोध है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें तथा घंटा को भी दबा दें, जिससे आपको हमारे वीडियो मिले सबसे पहले। धन्यवाद।